નમસ્તે વિદ્યાર્થી મિત્રો, હું ચૌહાણ સાયદા વાત્સલ્ય કન્યા શાળામાં આપનું હાર્દિક સ્વાગત કરું છું. આજે આપણે ધોરણ સાત વિષય હિન્દીમાં પાઠ દસ અંદાજ અપના અપના વિશે સમજીશું. किसी भी विषय के संबंध में तर्कपूर्ण सोचना या चिंता करना, मन मनन करने करते हुए अपनी बात को प्रकट करना तार्किक चिंतन कहलाते हैं। तार्किक चिंतन वैज्ञानिक अभिगम पर आधारित व्यक्ति की सोच विचार करने की मानसिक प्रक्रिया है। इस मुक्त चिंतन में व्यक्ति अपने जीवन के अनुभव, मान्यताएं और दृष्टिकोण का उपयोग माहिती का पृथक्करण करने के लिए करता है और माहिती की सत्यता तक पहुंचकर निर्णय लेता है। प्रस्तुत इकाई में तार्किक चिंतन के बहुआयामी सोच का विकास विस्तार हो ऐसे वैविध्यपूर्ण कुछ अभ्यास रखे हुए हैं। दिमागी दौड़ એટલે કે બુદ્ધિની દોડ। भावेश भाई वकील हैं। वह अपनी पत्नी लीना और पुत्र वर्ज के साथ सूरत में रहते हैं। छोटा परिवार सुख का आधार होता है। उनका जीवन भी खुशहाल था। एक बार दीपावली की छुट्टियों में वे तीनों अंबाजी गए। चार दिन बाद वापस आकर देख देखा तो चौंक गए। उन्होंने देखा कि घर के बाहर जो बगीचा है उसके पेड़ पौधे के कई फूल पत्ते झड़ गए हैं। घर के अंदर जाकर देखा तो पूरा कमरा धूल से खराब हो गया था। दीवार पर की लीना और वर्ज की तस्वीरें तस्वीरें भी नीचे गिर गई थी और टूट गई थी। ભાવેશભાઈ વકીલ છે. તેઓ પોતાની પત્ની લીના અને પુત્ર વર્જની સાથે સુરતમાં રહે છે. નાનો પરિવાર સુખનો આધાર છે. તેમનું જીવન ખુશ ખુશખુશહાલ હતું. એકવાર દિવાળીની રજાઓમાં તેઓ ત્રણેય અંબાજી ગયા. ચાર દિવસ પછી પાછા આવીને જોયું તો ચમકી ગયા. તેમણે જોયું કે ઘરની બહાર જે બગીચો છે તેના વૃક્ષ અને છોડવાઓના કેટલાક ફૂલ પાંદડા ખરી પડ્યા છે. ઘરમાં અંદર જઈને જોયું તો આખો ઓરડો ધૂળથી ખરાબ થઈ ગયો હતો. દિવાલ પરના લીના અને વર્જના ફોટા પર નીચે પડી ગયા હતા અને તૂટી ગયા હતા. नन्हे मुन्ने बच्चों, ऐसा क्यों हुआ होगा वे समझ नहीं पाए। आप बड़े अक्लमंद हैं, आप ही उन्हें बताइए। નાના બાળકો, આ શા માટે થયું હશે તેઓ સમજી શક્યા નહીં. તમે તો ખૂબ બુદ્ધિશાળી છો, તમે જ તેમને કહો. परेशान भाई किस परेश भाई किसान हैं। उनकी पत्नी हिरल बहन नर्स है। एक दिन सुबह सुबह हिरल बहन ने पानी के नल से नीचे जल्दबाजी में एक मटका रखा। बाद में नल चालू किया और रसोई घर में चाय बनाने चली गई। चाय बनाने के बाद जब वापस आकर देखा तो मटका खाली था, उसमें पानी नहीं था। हिरल बहन अपने आप पर हंसने लगी। પરેશભાઈ ખેડૂત છે.
એમની પત્ની હિરલબેન નર્સ છે. એક દિવસ વહેલી સવારે હિરલબેને પાણીના નળ નીચે ઉતાવળમાં એક માટલું મૂક્યું. પછી નળ ચાલુ કર્યો અને રસોડામાં ચા બનાવવા ચાલ્યા ગયા. આ ચા બનાવીને પછી જ્યારે પાછા આવીને જોયું તો માટલું ખાલી હતું, તેમાં પાણી નહોતું. હિરલબેન પોતાની જાત પર હસવા લાગ્યા. मेरे समझदार दोस्त आप आप ही बताइए कि ऐसा क्यों हुआ होगा? મારા સમજુ મિત્રો, હવે તમે જ કહો કે આમ કેવું થયું હશે? नन्हे मुन्ने बच्चों, ऐसा क्यों हुआ होगा वे समझ नहीं पाए। आप बड़े अक्लमंद हैं, आप ही उन्हें बताइए। તો અહીંયા તમારું ભાવાર્થ કહેવાનું છે. तो भावेश भाई के घर की हालत देखकर लगता है कि बाहर जोर की आंधी आई होगी, वे वेंटिलेशन से हवा के साथ धूल भी घर में आई होगी, भूकंप का हल्ला झटका आया होगा, खिड़की खुली रह गई होगी, दरवाज़ा खुला रह गया होगा, चोर आया हो होगा और जल्दबाजी में कुछ चुरा कर चला गया होगा, बड़े चूहों ने अंदर घुसकर शरारत की होगी। मेरे समझदार दोस्त, अब आप ही बताइए कि ऐसा क्यों हुआ होगा हिरल बेन के साथ? तो नल में पानी बंद हो गया होगा, मटके में दरार होगी, मटके के पेंदे में छेद होगा, मटका ठीक ढील नल के नीचे नहीं रखा होगा, मटके पर गलती से ढक्कन रख दिया होगा, मटका उल्टा रख रखा होगा। सेजल दो गमले लाई, उनमें तुलसी के पौधे थे। दोनों पौधे लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई में एक समान थी समान थे। एक महीने के बाद दूसरे गमले का पौधा बड़ा हो गया, जबकि पहले गमले का पौधा अब भी इतना ही था जितना एक महीना पहले। સેજલે બે કુંડા લાવ્યો. તેમાં તુલસીના છોડ હતા. બંને છોડની લંબાઈ, પહોળાઈ અને ઊંચાઈ એક સરખી હતી. એક મહિના પછી બીજા કુંડાનો છોડ વધી ગયો, જ્યારે પહેલા કુંડાનો છોડ હજુ પણ તેટલો જ હતો જેટલો એક મહિના પહેલાં. मेरे भोले भोले भे भेजाबाज दोस्त, ऐसा कैसे हुआ होगा आप ही बताइए। મારા ભલા ભોળા ભેજાબાજ મિત્રો, આમ કેવી રીતે થયું હશે તમે જ કહો. सेजल के पहले गमले का पौधा नहीं बढ़ा क्योंकि वह गमले का पौधा प्लास्टिक का या नकली होगा। दूसरी बात, उसमें पानी की कमी रही होगी। तीसरी, उसे ज़रूरी हवा और प्रकाश नहीं मिलेगा। चौथी, किसी ने पौधे को काट दिया होगा। पांचवी, पौधे के गमले से मिट्टी निकाल दी गई होगी। छठी, गमले में उचित खाद नहीं डाली होगी। तर्क की लगाम कल्पना के घोड़े। તર્કની લગામ કલ્પનાના ઘોડા। आप साइकिल पर स्कूल जा रहे हैं। रास्ते में देखा तो एक आदमी हाथ हिलाकर आपको रुकने का इशारा कर रहा था। आप रुके। उसने कहा कि बगल वाले गांव में मेरा जाना ज़रूरी है। आपने उस आदमी को साइकिल पर बिठाया और पास वाले गांव तक पहुंचाया। वहां जाकर आपको पता चला कि वहां एक जादूगर का कार्यक्रम होने वाला है और वह आदमी उसका सहायक है। उस आदमी ने आपको जादू के खेल देखने का अनुरोध किया, पर पाठशाला पहुंचने में देरी होगी हो जाएगी यह सोचकर आपने मना कर दिया। उस आदमी ने सारी बात जादूगर को बताई। जादूगर ने खुश होकर आपको एक करामाती चश्मे दिए और कहा कि इसे पहनने से तुम सबको देख पाओगे और कुछ भी कर पाओगे, तुम्हें कोई देख नहीं पाएगा। इसका असर एक हफ्ते तक रहेगा। અહીં કહેવામાં આવ્યું છે કે તમે સાયકલ પર સ્કૂલે જઈ રહ્યા રહ્યા છો. રસ્તામાં જોયું તો એક માણસ હાથ હલાવીને તમને થોભી જવા ઈશારો કરી રહ્યો છે. તમે થોભી ગયા. તેણે કહ્યું કે બાજુના ગામમાં મારે જવું ખૂબ જરૂરી છે. તમે તે માણસને સાયકલ પર બેસાડો અને બેસાડ્યો અને પાસેના ગામે પહોંચાડ્યો. ત્યાં જઈને તમને ખબર પડી કે ત્યાં એક જાદુગરના કાર્યક્રમ થવાનો છે અને તે માણસ તેનો મદદગાર છે. તે માણસને તમને જાદુના ખેલ જોવાની વિનંતી કરી, પરંતુ સ્કૂલે પહોંચતા મોડું થઈ જશે એમ વિચારીને તમે ના પાડી દીધી. તે માણસે બધી વાત જાદુગરને કહી. જાદુગરે ખુશ થઈને તમને એક ચમત્કારી ચશ્મા આપ્યા અને કહ્યું કે આ પહેર્યા પછી શું તું સૌને જોઈ શકીશ અને કંઈક પણ કરી શકીશ. તને કોઈ નહીં જોઈ શકે. આની અસર એક અઠવાડિયા સુધી રહેશે. आप चश्मा लेकर वापस अपने गांव की पाठशाला में आए। वहां से घर गए। दूसरे रोज नहा धोकर आईने के सामने आपने चश्मे पहने। आईने में देखा तो सचमुच आप गायब हो चुके थे। તમે ચશ્મા લઈને પાછા પોતાના ગામની સ્કૂલમાં આવ્યા. ત્યાંથી ઘેર ગયા. બીજે દિવસે નાહી ધોઈને દર્પણની સામે તમે ચશ્મા પહેર્યા. દર્પણમાં જોઈ જોયું તો ખરેખર તમે ગાયબ થઈ ગયા હતા. अब आप अपने अब आप हमें बताइए कि आप कहाँ कहाँ जाएंगे और क्या क्या करेंगे. હવે તમે જ કહો કે તમે ક્યાં ક્યાં જશો અને શું શું કરશો? जादुई चश्मा पहनकर मैं हलवाई की दुकान में जाकर मनचाही मिठाई खाऊंगा। दूसरी बात, मुफ्त में फिल्म या नाटक देख आऊँगा। तीसरी बात, मुफ्त में जादू के खेल देख आऊँगा। चौथी बात, फुलवारी से फूल तोड़ आऊँगा। पांचवी बात, पेड़ पर बैठकर फल तोड़ तोड़ कर खाऊंगा। छठी बात, पड़ोसी के घर की चीज़ें इधर से उधर रखकर उन्हें डराऊंगा। पूरे दिन की पढ़ाई और खेलकूद के बाद रात को आपकी आंख लग गई। नींद में आपने एक सपना देखा। आप घूमते घूमते बहुत दूर निकल गए। आप नंदी नदी पहाड़ों के अद्भुत सौंदर्य में लीन हो गए। आपको पता भी न चला और आप चलते चलते जंगल में पहुंच गए। यकायक आपके सामने एक शेर आ गया। शेर को देखकर आपको होश आया। आप घबरा गए। मारे डर के आंखें बंद कर दी। आपने ईश्वर को याद किया और कहा, काश मेरे पास पंछी की तरह पंख होते तो। तभी चमत्कार हुआ और आपके हाथ की जगह पंख उग आए। आप उड़कर वापस घर आए। आप बड़े खुश थे। जान भी बची और पंख भी मिल गए। सपना टूटा। आपने नींद से आंखें खोली। आपने पाया कि आपको हकीकत में हाथों की जगह पंख मिल गए हैं। અહીંયા કહેવામાં આવ્યું છે કે આખા દિવસના ભણતર અને રમતગમત પછી રાતે રાત્રે તમને ઊંઘ આવી ગઈ. ઊંઘમાં તમે એક સ્વપ્ન જોયું અને ફરતા ફરતા ખૂબ દૂર નીકળી ગયા. તમે નદી, પર્વતોના અદ્ભુત સૌંદર્યમાં લીન થઈ ગયા. તમને ખબર પણ ન પડી અને તમે ચાલતા ચાલતા જંગલમાં પહોંચી ગયા. એકાએક તમારી સામે એક સિંહ આવી પહોંચ્યો. સિંહને જોઈને તમને ભાન થયું. તમે ગભરાઈ ગયા. ભયના માર્યા આંખો મીચી દીધી. તમે ઈશ્વરનું સ્મરણ કર્યું અને કહ્યું, અરે, મારી પાસે પક્ષીની જેમ પાંખો હોત તો! ત્યારે ચમત્કાર થયો અને તમારા હાથની જગ્યાએ પાંખ ઊગી નીકળી. તમે ઉડીને ઘરે પાછા આવી ગયા. તમે ખુશ ખુશ હતા. જીવ પણ બચી ગયો અને પાંખો પણ મળી ગઈ. સ્વપ્ન ખંડિત થયું. તમે ઊંઘમાંથી આંખો ખોલી. તમે જાણ્યું કે તમને હકીકતમાં હાથની જગ્યાએ પાંખો મળી ગઈ છે. मेरे पंछी परिंदे दोस्त, अब बताइए कि आप कहाँ कहाँ जाएंगे और क्या क्या करें देखेंगे। उड़ने के लिए पंख मिल जाने पर पहली बात, मैं आसमान में बादल के पास जाकर उन्हें देखूंगा। दूसरी, मैं पक्षियों से मित्रता करूंगा। तीसरी, मैं पक्षियों के साथ उड़ने की शर्त लगाऊंगा। चौथी, मैं उड़कर बाजार से चीज़ें ले आऊँगा। पांचवी, मैं पेड़ों पर बैठकर फल तोड़कर खाऊंगा। छठी, मैं पहाड़ों पर जाकर आनंद मनाऊंगा। सातवीं, मैं दूर रहने वाले मित्रों के घर जल्दी पहुंच जाऊंगा। आठवीं, मैं जंगल जाकर शेरों तथा बाघों को नज़दीक से देखूंगा। इस बार आपकी मज़ेदार और अनोखी कसौटी होने वाली है। एक बड़ा जहाज आपको निर्जन द्वीप पर ले जाने वाला है। वहाँ केवल मिट्टी, कंकड़, पत्थर, पहाड़ और समुद्री पानी है पानी ही है। मेरे बुद्धिमान दोस्त, वहाँ एक हफ्ते तक सुख चैन से रहने के लिए आप अपने साथ क्या क्या ले जाएंगे? અહીં કહેવામાં આવ્યું છે કે હવે તમારી મજાની અને અનોખી કસોટી થવાની છે. એક મોટું વહાણ તમને નિર્જન ટાપુ પર લઈ જવાનું છે. ત્યાં ફક્ત માટી, કાંકર, પથ્થર, પર્વત અને દરિયાનું પાણી જ છે. મારા બુદ્ધિશાળી મિત્ર, ત્યાં એક અઠવાડિયા સુધી સુખ ચેનથી રહેવા માટે તમે તમારી સાથે શું શું લઈ જશો? સૂચિ બનાવો. द्वीप पर सुख चैन से रहने के लिए हम अपने साथ पहली बात, काफ़ी कपड़े ले जाएंगे। दूसरी, खाने के लिए बिस्किट, पॉपकॉर्न, सेव आदि सूखे खाद्य पदार्थ ले जाएंगे। तीसरी बात, बादाम, काजू, अंजीर, फल आदि मेवा ले जाएंगे। चौथी, एक स्टॉल भी ले जाएंगे। उस पर खाना बनाने के लिए हम कुकर, आटा, दाल, चावल, मसाले आदि ले जाएंगे। पांचवी, एक हफ्ते तक चले चले इतना पीने का पानी भी ले जाएंगे। छठी, हम क्रिकेट का सामान, कैरम, शतरंज, फुटबॉल और टेनिस खेलने की स्टिक तथा बॉल ले जाएंगे। सातवीं, पढ़ने के लिए रोचक और ज्ञानवर्धक पुस्तकें ले जाएंगे। आठवीं, एक कॉपी ले जाएंगे जिसमें उस द्वीप पर मिलने वाली वनस्पतियों, वहाँ के पक्षियों, प्राणियों के बारे में प्राप्त जान जानकारी लिखेंगे। नौवीं, रक्षा के लिए छोटी बंदूक भी ले जाएंगे। मैं क्यों मानूं? कुछ विज्ञापन में प्रकाशित खास विधानों को गैर गौर से पढ़िए और उस पर वाद विवाद कीजिए। अब नए पैक में शौक बड़ी चीज़ है, पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें। यहाँ पेट्रोल ही नहीं विश्वास भी भी मिलता है। हम सिर्फ गहने ही नहीं बनाते, रिश्ते भी बनाते हैं। છઠ્ઠી, पकाते हैं रसोई, परोसते हैं प्यार। હું શા માટે માનું? કેટલીક જાહેરાતોમાં પ્રકાશિત ખાસ વિધાનોને ધ્યાનથી વાંચો અને તેમના વિશે ચર્ચા કરો. પહેલી, હવે નવા પેકમાં. બીજી, શોખ મોટી વસ્તુ છે. ત્રીજી, પહેલાં પહેલાં ઉપયોગ કરો પછી વિશ્વાસ કરો. ચોથી, અહીં પેટ્રોલ જ નહીં વિશ્વાસ પણ મળશે. પાંચમી, અમે ફક્ત ઘરેણાં જ નહીં બનાવતા, સંબંધો પણ બનાવીએ છીએ. છઠ્ઠી, બનાવીએ છીએ રસોઈ, પીરસીએ છીએ પ્રેમ. વિદ્યાર્થી મિત્રો, આ પાઠ આપણો અહીંયા પૂર્ણ થાય છે. અસ્તુ.